बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का अफसरों को फटकार लगाने का अंदाज ही निराला है। वो कब किस अधिकारी को क्या कहकर शर्म से पानी पानी होने के लिए मजबूर कर दें, इसका अंदाज़ा लगाया ही नहीं जा सकता। कई बार उनके इस अंदाज के वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल होते रहते हैं। अब एक बार फिर उनका यही अंदाज देखने को मिला, जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक इंजीनियर से भरे मंच पर हाथ जोड़कर कहते दिख रहे हैं कि कहें तो आपके पैर छू लेता हूं। ये कहने के बाद नीतीश कुमार बाकायदा अपनी सीट पर खड़े हो जाते हैं और पैर छूने के लिए आगे की तरफ चलते हुए दिखाई देते हैं। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद लोग पूरी घटना पर अपनी-अपनी राय देते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन असल में बात क्या है, चलिए हम आपको बताते हैं। नीतीश कुमार बिहार की राजनीति पटना में JP ganga Path के तीसरे फेज का उद्घाटन करने पहुंचे थे। उद्घाटन समारोह के मंच पर बैठे नीतीश किसी बात पर JP ganga Path के प्रोजेक्ट मैनेजर आईएएस प्रत्यय अमृत से नाराज हो गए। बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री अपने इस महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट को पूरा करने में हो रही देरी की वजह से नाराज थे। यही वजह है कि उन्होंने प्रोजेक्ट मैनेजर को इस अंदाज में जलील कर दिया। उन्होंने इंजीनियरों से निर्माण में तेजी लाने का आग्रह किया। इसके साथ ही हाथ जोड़कर उन्हें कहा, कहिए तो हम आपके पैर छू लेते हैं, लेकिन आप बस इस प्रोजेक्ट का निर्माण तेजी से कीजिए। इसके बाद नीतीश अपनी जगह से उठकर हाथ जोड़े हुए ही प्रोजेक्ट मैनेजर की तरफ बढ़ते हुए दिखाई दिए, जिसके बाद मैनेजर नहीं सर नहीं सर कहते हुए पीछे हट गए।
कहिए तो हम आपका पैर छू हमरा बात मानिए प्लीज। इसी साल करवा दीजिए कर दीजिए। और जब कर दीजिएगा तो इतना बढ़िया लगेगा कि लोग यहाँ से वहाँ जाएगा। अब रास्ते में थोड़ा दूर खाली जाए।
इस दौरान बिहार के दोनों डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और Vijay Sinha के अलावा पूर्व केंद्रीय मंत्री और वरिष्ठ बीजेपी नेता रविशंकर प्रसाद भी नीतीश के साथ मंच पर मौजूद थे। आपको बता दें कि JP ganga Path को नीतीश कुमार का महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट कहा जाता है। उनका दावा है कि इसके पूरे होने के बाद पटना में जाम खत्म हो जाएगा। JP ganga Path करीब 21.5 किलोमीटर लंबा पुल है, जिसका निर्माण दीघा से दीदारगंज के बीच गंगा के ऊपर किया जा रहा है। इसके तीसरे फेज के उद्घाटन कार्यक्रम में ही नीतीश कुमार निर्माण में हो रही देरी को लेकर भड़क गए। इस दौरान इस प्रोजेक्ट के करीब साढ़े तीन किलोमीटर लंबे हिस्से का लोकार्पण भी किया गया है। नीतीश कुमार ने हो रही देरी पर इसलिए नाराज हैं क्योंकि उनकी योजना इस पुल को बिहार विधानसभा चुनाव से पहले पूरा करा लेने की है। बिहार में अगले साल अक्टूबर नवंबर में चुनाव होने हैं। नीतीश का मानना है कि अगर ये प्रोजेक्ट पूरा हो जाता है तो उसका लाभ नीतीश कुमार की पार्टी जदयू को मिलेगा। इससे पहले भी वो हर बार विधानसभा चुनाव से पहले कुछ खास प्रोजेक्ट पूरे कराकर जनता को लुभाते रहे हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही।